So hello everyone, Uttar Pradesh के स्टूडेंट के लिए वीडियो है। काउंसलिंग प्रोसेस में जिन बच्चों का नाम आ गया है उनको बहुत बहुत बधाई। याद रखना, इस बार मेरा प्रेडिक्शन है सेकेंड राउंड में cutoff नीचे जाएगा और पिछले साल की तरह बहुत ऊपर नहीं जाएगा। मॉपअप में सिग्निफिकेंटली डाउन डाउन जाएगा, ये भी आप लोग देख लेना। और स्ट्रे में भी यही हाल ऑल इंडिया का होने वाला है। तो जिनके मार्क्स नहीं आए हैं, जिनके मतलब you know अभी तक सिलेक्शन लिस्ट में नाम नहीं आया है, वो इतना ज्यादा पैनिक ना हो। मैंने कल के वीडियो में भी बोला था कि आप लोग को क्या करना है, अगर आपका ये लास्ट चांस है तो आप स्ट्रे तक बिल्कुल दिल लगा के वेट करो। आ, और जिनको लगता है कोई एक ड्रॉप और ले सकते हैं तो वो सारे स्टूडेंट अपनी प्रिपरेशन जर्नी जारी रखें। तो ये मेरा मैसेज है आप लोग के लिए। और अभी फिलहाल एक ट्विटर हैंडल है, मुझे लगता है सभी लोग को उस ट्विटर हैंडल को फॉलो भी करना चाहिए। वो है, उस ट्विटर हैंडल को मैं दे दूंगा, M E U P G O G government medical education Uttar Uttar Pradesh. इस ट्विटर हैंडल पे ऑलमोस्ट सारी न्यूज दे देते हैं, वेबसाइट पे भी देते हैं, लेकिन वेबसाइट पे बच्चा कई बार कंफ्यूज हो जाता है। तो ये ट्विटर हैंडल बड़ा काम का है, मैं इसको सब्सक्राइब कर रखा हूँ और इसमें वो लोग देते रहते हैं इन्फॉर्मेशन। तो अभी मेरे पास जो इन्फॉर्मेशन है उसके हिसाब से आपको admission के टाइम में क्या-क्या चीज़ करनी है वो मैं अपने Telegram Channel पे भी दे दे रहा हूँ और आपको भी बता देता हूँ। फर्स्ट में लिखा हुआ है यूपी NEET UG MBBS BDS के अंतर्गत आवंटित अभ्यर्थियों की प्रवेश प्रक्रिया के संबंध में आवश्यक दिशा निर्देश। पहला है यूपी NEET की काउंसलिंग में आवंटित अभ्यर्थियों के प्रवेश के समय कोविड नाइन्टीन महामारी हेतु जारी दिशा निर्देशों को पालन किया जाएगा। अच्छा हाँ, आगे बढ़ने से पहले मैं रिक्वेस्ट करूंगा जो फर्स्ट टाइम व्यूअर हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और वीडियो को जरूर लाइक कर लीजिएगा। सेकंड है यूपी NEET यूजी 2022 हेतु जारी शासनादेश ब्रोशर अन्य महत्वपूर्ण सूचनाएं विभागीय वेबसाइट पर उपलब्ध है, जिसमें निहित व्यवस्थाओं के आलोक में प्रवेश प्रक्रिया संपन्न की जाएगी। थोड़ा बहुत ज्यादा टिपिकल सा हिंदी बोल देते हैं। राजकीय क्षेत्र की सीटों में आवंटन प्राप्त अभ्यर्थियों को प्रवेश प्रक्रिया राजकीय स्वशासी मेडिकल डेंटल विश्वविद्यालय संस्थान में पूर्ण की जाएगी, यानी सरकारी कॉलेज की admission सरकारी कॉलेज में हो जाएगा। निजी क्षेत्र यानी प्राइवेट मेडिकल डेंटल कॉलेजों में आवंटन प्राप्त छात्र अभ्यर्थियों की प्रवेश प्रक्रिया नोडल सेंटर पर पूर्ण की जाएगी, जो नोडल सेंटर वेबसाइट पर दिया हुआ है, यहां भी दिया हुआ है, वेबसाइट पे भी दिया हुआ है। एक दो दिन पहले का नोटिस भी है, उसमें भी उन्होंने दे दिया था। राजकीय निजी क्षेत्रों में आवंटन प्राप्त अभ्यर्थियों के आवंटन पत्र पर कॉलेज नोडल सेंटर के नाम अंकित है, यानी आप जो आवंटन पत्र लोगे तो उसमें सबको सब कुछ डिटेल आपको मिल रहा है। फिर भी ये सब बताया जाता है कहीं, because बहुत सारे स्टूडेंट हैं वो पैनिक में आ जाते हैं। आवंटन प्राप्त अभ्यर्थियों को प्रवेश के समय क्या-क्या लेके जाना है मूल रूप में, मूल मतलब ओरिजिनल, उसके बारे में मैं आपको बता देता हूं। हाई स्कूल एवं इंटरमीडिएट का अंक पत्र एवं प्रमाण पत्र, मार्कशीट और सर्टिफिकेट, हाई स्कूल और इंटरमीडिएट टेंथ और ट्वेल्थ, कहीं कहीं एक ही चीज मिलता है, उसी में सर्टिफिकेट मान लो, उसी को प्रमाण और अंक पत्र मान लो, <laughs> कंफ्यूजन हो जाता है। आरक्षण से संबंधित प्रमाण पत्र, ये सब ओरिजिनल है। डोमिसाइल प्रमाण पत्र आवश्यकता अनुसार, दो कंडीशन दिया था मैंने, वीडियो बना रखा उस पर। NEET दो हज़ार बाईस का प्रवेश पत्र एवं स्कोर कार्ड, ये तो भाई डाउनलोड वाला ही होगा। ID, Aadhaar card, driving licence, voter ID card और ड्राइविंग लाइसेंस। आवंटन पत्र है, अलॉटमेंट लेटर। ऐसे अभ्यर्थी जिनका NEET यूजी 2022 की पंजीकरण स्लिप पर फोटो नहीं है अथवा फोटो का मिलान नहीं हो पा रहा है, ऐसे अभ्यर्थियों के आवंटन पत्र पर NEET 2022 के फॉर्म में चस्पा यानी चिपकाई गई स्वप्रमाणित फोटो अब दोबारा इस पे चस्पा करके प्रवेश प्रक्रिया संपन्न की जाएगी। यानी जो आपके एडमिट कार्ड पे थी, आवंटन पत्र पर के फॉर्म पर चस्पा की गई, फिर से पढ़ दे रहा हूं, अथवा फोटो का मिलान नहीं हो पा रहा, ऐसे अभ्यर्थियों के आवंटन पत्र पर NEET परीक्षा 2022 के फॉर्म में चस्पा की गई स्वप्रमाणित फोटो चस्पा कराकर प्रवेश प्रक्रिया संपन्न की जाएगी। यानी जो आपने फॉर्म में भरा होता वही यहाँ पे चिपका के किया जाएगा, जिससे थोड़ा कोई दूसरा ना आ जाए। निजी का, का क्षेत्रों के कॉलेजों के आवंटन प्राप्त अभ्यर्थियों से शासन द्वारा निर्धारित शुल्क का CTS bank draft, CTS bank draft ही बनता है आजकल, जो कहीं भी क्लियर हो जाए। जो महानिदेशक चिकित्सा शिक्षा एवं प्रशिक्षण उत्तर प्रदेश, हिंदी में भी लिखवा सकते हो, otherwise director general medical education and training UP payable at Lucknow के पक्ष में निर्गत किया होना चाहिए डीडी। नोडल सेंटर पर जमा कराएंगे वो, वो तो ये मत सोचना कैश लेके जाएं या यूपीआई ट्रांसफर कर दे। उत्तर प्रदेश में आर्थिक रूप से कमजोर ईडब्ल्यूएस एवं अन्य पिछड़ा वर्ग का जाति प्रमाण पत्र 1 अप्रैल 2022 या इसके पश्चात का बना ही, इसके बाद का ही बना मान्य होगा। आवंटन प्राप्त अभ्यर्थियों का MedicalCollege नोडल सेंटर पर गठित मेडिकल बोर्ड, बोर्ड से मेडिकल किया जाना आवश्यक है। तो ये पूरा का पूरा इंफॉर्मेशन था, मुझे लगता है जरूरी था आपके लिए। सो जाइए, ऑल द बेस्ट, मजे कीजिए, अपग्रेड जरूर कराइएगा, अपग्रेडेशन जरूर में जाना चाहिए आप लोग को।